नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। आज हम सीखने वाले हैं साज़ो टैबलेट के बारे में। तो ये जो मेडिकेशन है वो खासकर आर्थराइटिस की जो कंडीशन होती है और उसमें भी जो रुमेटॉइड आर्थराइटिस है उसकी दवा के रूप में जो है वो यूज़ किया जाता है। साथ ही साथ जो अल्सरेटिव कोलाइटिस की जो हम कंडीशन कहते हैं उसको भी ठीक करने के लिए ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है। फिर इन्फ्लेमेटरी बाउल डिसीज़ की जो सिम्टम्स होते हैं कि जिसके अंदर अल्सरेटिव कोलाइटिस और क्रोहन्स डिसीज़ आते हैं तो उसको भी ठीक करता है ये मेडिकेशन। फिर सोराइटिक आर्थराइटिस है या फिर एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस है या फिर सोराइसिस की जो कंडीशन, तो सभी को ठीक करने के लिए ये मेडिकेशन को जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। तो उसके बारे में डिटेल में जानते हैं आज के लेक्चर में। तो ऐसे ही बहुत सारी दवाइयों के बारे में सीखना है तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऊपर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं साज़ो टैबलेट के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन की जिसको डीमार्ड्स कहा जाता है, कि जिसका फुल फॉर्म होता है disease modifying anti rheumatic drugs. और सॉल्ट कंटेंट की हम बात करें तो सल्फासेलेजिन जो है वो उसके अंदर प्रेजेंट है कि जो 500 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में ये टैबलेट के अंदर अवेलेबल है। मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो वेलेस फार्मास्यूटिकल लिमिटेड जो उसका मैन्युफैक्चर है और ये जो मेडिकेशन है वो रुमेटॉइड आर्थराइटिस की फर्स्ट लाइन ड्रग के रूप में यूज़ की जाती है। तो मतलब कि किसी को रुमेटॉइड आर्थराइटिस का ट्रीटमेंट करना है तो जो फर्स्ट चॉइस ड्रग कही जाती है या फिर जो ड्रग ऑफ चॉइस है वो सल्फासेलेजिन रहेगी। तो मैन्युफैक्चर की यहाँ पे हम बात करें डिटेल में तो वेलेस फार्मास्यूटिकल जो उसका मैन्युफैक्चर है और इसका जो हेड क्वार्टर्स की हम बात करें तो वो है मुंबई के अंदर। आगे जानते हैं डिटेल में तो ये टैबलेट कौन से टाइप का है, तो गैस्ट्रो रेजिस्टेंस टैबलेट है ये और 500 मिलीग्राम जितना मेडिकेशन जो है वो उसके अंदर प्रेजेंट होता है। फिर दूसरे इंस्ट्रक्शंस की यहाँ पे हम बात करें तो ये जो टैबलेट को जो स्टोर की जाती है वो 30 डिग्री या फिर उसके टेम्परेचर पे स्टोर की जाती है और लाइट एंड मॉइस्चर से जो है उसको प्रिवेंट करना होता है। बाकी उसके अंदर जो कलर की हम बात करें तो टार्ट्राजिन उसके अंदर कलर प्रेजेंट है और टिटेनियम डाइऑक्साइड भी उसके अंदर प्रेजेंट होता है। तो साज़ो जो है उसका ब्रांड नेम है, यहाँ पे आप देख रहे हैं और कंपनी का भी यहाँ पे डिटेल लिखा हुआ है। साथ ही साथ आर एक्स मतलब कि ये प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है और यहाँ पे आप देखो कि शेड्यूल एच ड्रग है। तो शेड्यूल एच ड्रग होने के कारण इसको जो है जब भी रिटेल में बेचा जाता है तो प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही जो है उसको बेचनी होती है। तो यहाँ पे उसका बैक कवर भी आप देख सकते हैं, ब्लिस्टर पैकिंग यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक जो ब्लिस्टर होता है उसके अंदर पंद्रह जितनी टैबलेट्स जो है वो अवेलेबल होती है। और यहाँ पे कंपनी की डिटेल आप देख सकते हैं और ये आ, गैस्ट्रो रेजिस्टेंस टैबलेट के रूप में अवेलेबल होती है। तो शुरुआत में मैंने आपको उसके बेसिक यूज़ बताए, तो अब जानते हैं उसके बारे में डिटेल में। तो जो आर्थराइटिस की जो कंडीशन होती है कि जिसको रुमेटॉइड आर्थराइटिस कहते हैं, कि चाहे जो अलग अलग जो जॉइंट्स होते हैं, चाहे हाथ के जॉइंट है या फिर आपके लेग्स वगैरह के जो जॉइंट होते हैं, वहाँ पे जो आर्थराइटिस की जो कंडीशन होती है उसको ठीक करने के लिए मेडिकेशन यूज़ की जाती है। तो आर्थराइटिस में मेनली होता क्या है कि जो आपके शरीर के ये जो हेल्थी जॉइंट्स होते हैं वो धीरे धीरे जो है वो डैमेज होना शुरू करते हैं और एक समय ऐसा होता है कि वहाँ पे जो जॉइंट होता है वहाँ पे काफ़ी पेन होता है, स्वेलिंग देखने को मिलती है और ये कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए ये मेडिकेशन जो है वो पेशेंट्स को प्रिस्क्राइब की जाती है। उसके अलावा जो सेकंड कंडीशन है कि जिसको हम अल्सरेटिव कोलाइटिस या फिर क्रोहन्स डिसीज कहते हैं, तो मेनली क्या होता है कि कोलाइटिस के अंदर जो आपका लार्ज इंटेस्टाइन का जो पोर्शन होता है, कि यहाँ पे जो आप डायग्राम के अंदर देख रहे हैं कि ये जो पूरा पोर्शन है लार्ज इंटेस्टाइन का, तो वहाँ पे जो है वो सूजन देखने को मिलती है। उसके कारण जो है वो पेशेंट को काफ़ी दर्द होता है और बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस जो है वो देखने को मिलते हैं। तो उसी तरह से जो क्रॉन्स डिजीज़ होती है वो स्मॉल इंटेस्टाइन्स को अफेक्ट करती है और वो भी सेम अल्सरेटिव कोलाइटिस की तरह ही कंडीशन प्रोड्यूस करती है कि वहाँ पे सूजन और दर्द देखने को मिलता है। तो ये कंडीशंस को भी ट्रीट करने के लिए ये मेडिकेशन जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। तीसरी कंडीशन आप यहाँ पे देखो तो जो सोराइटिक आर्थराइटिस की जो कंडीशन, मतलब कि पेशेंट को सोराइसिस के सिम्टम्स भी हैं और साथ ही साथ आर्थराइटिस के भी सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। तो ये दोनों मेडिकल कंडीशंस को ठीक करने के लिए ये मेडिकेशन जो है वो दी जाती है। चौथा हम देखें तो जो एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस की जो कंडीशन है कि ये यहाँ पे आप देखो जो हेल्दी स्पाइन है और उसके कंपेयर में ये एंकाइलोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस का स्पाइन एरिया आप देखो तो वहाँ पे स्पेशली इन्फ्लेमेशन देखने को मिलता है जॉइंट्स के अंदर और आगे जाके बाम्बू स्पाइन की कंडीशन भी प्रोड्यूस होती है कि जिसके कारण बहुत ही ज़्यादा पेनफुल कंडीशंस जो है वो प्रोड्यूस होती है। तो इसके इलाज में भी सल्फासालाज़ीन जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। उसके अलावा यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि जो सोराइसिस की जो कंडीशन है तो उसको ठीक करने के लिए भी ये मेडिकेशन को जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। तो आगे जानते हैं उसके डोज के बारे में कि कितने डोज में पेशेंट इसको लेते हैं। तो उसका जो पर डे का जो डोज रहता है वो रहता है एक से लेकर तीन ग्राम, मतलब कि मिलीग्राम में हम करें तो एक हज़ार मिलीग्राम से लेकर तीन हज़ार मिलीग्राम तक मेडिकेशन जो है वो पेशेंट ले सकता है पर डे के, मतलब क्योंकि एक दिन में आप इतना मेडिकेशन ले सकते हैं। और टैबलेट के तौर पे हम देखें तो 500 मिलीग्राम का जो टैबलेट है वो पेशेंट दिन में दो बार या फिर तीन बार भी ले सकता है। पर ध्यान ये रखना है कि खासकर लो डोज से ट्रीटमेंट शुरू करनी चाहिए जिससे कोई साइड इफ़ेक्ट्स वगैरह भी ना हो।
आगे बात करते हैं उसके मैकेनिज्म के कि कैसे ये मेडिकेशन जो है वो काम करता है। तो ये मेडिकेशंस क्या करती है कि जो प्रोस्टाग्लैंडिन्स जो होते हैं उसको इनहिबिट कर देती है कि जिसके कारण वो एक लोकल एंटी इन्फ्लेमेटरी के तौर पे काम करता है। कि तो ये मेडिकेशन लेने के बाद क्या होता है कि जो सूजन होती है वो धीरे धीरे कम हो जाती है और जो पेनफुल कंडीशन जो प्रोड्यूस होती है वो जो है वो कम हो जाती है और पेशेंट को जो है वो रिलीफ मिलता है। अब बात करते हैं उसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स के, तो उसके कारण कुछ लोगों को स्किन के ऊपर रैशेस हो सकते हैं। दूसरी साइड इफेक्ट देखें तो स्टमक अपसेट जैसा होना, नोज वॉमिटिंग हो जाना, लॉस ऑफ एपेटाइट, हेडेक जैसा डिजीनेस या फिर टायर्डनेस मतलब कि थकान हो जाना, डिजीनेस जैसा फील होना, भूख कम हो जाना। सीरियस साइड इफेक्ट हम देखें तो बोन मैरो सप्रेशन एक ये साइड इफेक्ट करवा सकती है। दूसरी साइड इफेक्ट देखें तो ये लीवर के ऊपर प्रॉब्लम करवा सकती है आपको, स्टीवन जॉनसन सिंड्रोम करवा सकते हैं या फिर किडनीज के ऊपर भी उसकी असर हो सकती है। तो इसीलिए मैंने आपको बताया कि जो प्रॉपर डोज है उसके अकॉर्डिंगली उसको लेनी चाहिए, हाई डोज में कभी भी यूज़ ना करें और ट्रीटमेंट जो है वो खासकर लोअर डोज से की जाती है। सीरियस वार्निंग्स की हम बात करें तो ये जो साज़ो टैबलेट है वो कौन सी कंडीशन में यूज़ नहीं करनी है। पहली कंडीशन कि किसी को सल्फा ड्रग्स की एलर्जी है, कि जैसे कि मान लो आपको ऐसे मेडिकेशंस की जिनको सल्फोनेमाइड्स कहा जाता है या फिर ऐसे मेडिकेशंस की जिनको के नाम के आगे खासकर सल्फा लिखा जाता है, तो ऐसे सल्फा ड्रग्स की आपको एलर्जी है तो ये मेडिकेशन यूज़ ना करें। एस्पिरिन की एलर्जी है तो भी इसको यूज़ ना करें। लीवर डिसीज़ का पेशेंट है, किडनी ख़राब है, ब्लड काउंट जिनके कम है वो उसको यूज़ ना करें, बिकॉज एक साइड इफेक्ट हमने देखी कि बोन मेरो सप्रेशन उसके साइड इफेक्ट है, मतलब कि ये बोन मेरो की जो असर है उसको कम कर देता है और बोन मेरो का हमें काम पता है कि वो ब्लड सेल के प्रोडक्शन में हेल्प करता है। तो मान लो बोन मेरो आपके अच्छे से काम नहीं करे तो ऑलरेडी आपके ब्लड काउंट कम हो सकते हैं और ऐसे पेशेंट की जिनके ऑलरेडी ब्लड काउंट कम है तो ऐसे लोगों को ये मेडिकेशन जो है वो नहीं प्रिस्क्राइब करनी चाहिए, बिकॉज उनके ब्लड काउंट जो है वो और ज़्यादा कम हो सकते हैं। फिर जो जी सिक्स पी डी के डेफिशिएंसी के जो पेशेंट्स होते हैं उनको भी ये मेडिकेशन जो है वो नहीं लेनी है। प्रेगनेंसी की हम बात करें तो ये मेडिकेशन जो है वो कही जाती है सेफ प्रेगनेंसी के दौरान। उसी तरह से जो ब्रेस्ट फीडिंग का जो पीरियड होता है उसके दौरान भी ये मेडिकेशन की जो है सेफ कंसिडर की जाती है। बट ध्यान ये रखना है कि हर किसी की प्रेगनेंसी की कंडीशन सेम नहीं होती, तो ध्यान ये रखना है आपको कि गायनेकोलॉजिस्ट की एडवाइस के बाद ही आपको जो है वो प्रेगनेंसी में उसको यूज़ करना चाहिए। तो ऐसे ही डिटेल में आप सीख सकते हैं मेडिसिन कोर्स में किसी भी दवाई के बारे में। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं nine zero one six three one two zero two zero पे, या फिर हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो good luck and all the best.